आप सभी का सोगत है मारे इस YouTube चैनल पर आज हम लोग बात करने आ ले हैं SCRT पठन अभियान यानि रीडिंग कैम्पेंग की गर्थी विदी पत्रग यानि एक्टिविटी सीख संक्या आपकी 15 यानि 15 के बारे में जो कच्छा आठ की और आज की दिना खर टिती किया है 32,000 बाइट से यहाँ पर प्यारे उच्छो आपको अपना नहीं यहाँ नहीं टीचर का नहीं लिखना है और इसे प्राइडम करने से पहले उच्छो उतादू कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइस को जी सकते हो बस उसके लिए कर लो वीडियो को लाइक चैनल को कर लो सस्काइब फूल वीडियो को वाच करके क्या कर लो कमेट कर लो और इसके लिंक को अपने फ्रेंस के बीच में से रख लो अगर आप ऐसा करते हो तो आपने से कोई तीन लग्की विनार होंगे जिने हम क्या देने आले हैं प्राइस देने आले हैं और मंथली भी आप तीन लग्की विनार ऐसे होंगे जिने प्राइस मिलेगा तो जरूर पास्पेड करिएगा चलिए रेखते हैं इसमें क्या दिया ग इस कविता को ध्यान पूरर पढ़े और नीचे दिये गए अभ्यासकार को पूरा करें। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। तो बिटा इसमें पहला क्या दिया गया लाइन देखें। तुमने क्या नहीं देखा। आकसी जलक्ती मैं पेड़ पौधे जीव जन्तु सबको रात दिन जुलसाती हूँ मैं। तुमने क्या नहीं देखा है। बड़ी सी उमडी मैं रिमजिम रिमजिन बरस्ती मैं। नहीं मुझे पहचाना धूल भरी आंधी मैं तिनके से उड़ाती मैं जाओंगी सबको कोहिदे से घिर जाओगे ठंड में सिकुड जाओगे। मैं क्या हूँ मौसम हर साल हर बार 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 आओंगी। ठीक है कहने का क्या मतलब है देखिए पहली लाइन में यहाँ पर बात हो गई किसकी बिटा आपकी पहली लाइन में बात हो गई यहाँ पर गर्मी की। दूसी लाइन में पिटा आपकी बात किसकी हो गई, यहाँ पर पतज़ड की, और तीसी लाइन में बरसात की, और चौती बार में किसकी बात कर दी जा दी यह, ठंडे की, चलिए, नीचे देखिए क्या दिया गए, इसका विता में कौन-कौन से सब्द आपको कठिन लगे, उ और साथ आपको कठिन लग सकता है, तिनिका कठिन लगता है बहुत से बच्चों को, को ही रहे, यह सब्द भी आपको क्या लगता है बटा, कठिन लग सकता है, तो इन सब्दों को आप क्या कर लोगे, अपनी कौपी में लिख लोगे, ठीके प्यारे बच्चों, तो इसे आ रित्वों की बात हुई उनके नाम क्या करने हमें या पर लिखना है तो सबसे पहले किस रित्व के बात हुई है ग्रीस्म रित्व के बात किसके बात हुई है तो इसके बाद बेटा बात हुई है आपकी वर्सा रित्व की ठीक और वर्सा रित्व के बात किसकी बात हुई है और हेमंत और साथी साथ किसकी बात करी गई है वसंत रितु की तो ये चार पांच रितुएं हैं जिनके बारे में यहाँ पर आपके बात किया गया है तो इन्हें आप अपनी कॉपी में क्या कर लेंगे नोड डाउन कर लेंगे इसके बाद देखे क्या दियागे, आपको कौन सा मौसम सबसे अच्छा लगता है, उसके बारे में पांच रुआ के लिखें, तो चलिए इसका उत्तर जो है, मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ तो प्यारे बच्चों इसका उत्तर लिख लिजे मेरा प्रिये मौसम वर्सा रितू है क्योंकि वर्सा रितू में जब पहली बार बारिस की बूंदे धर्ती पर पड़ती है तब सोंधी सोंधी सी खुजबू मन में आनन्द का भाउतपन कर देती है वर्सा रितू के आने से चार ओर हरियाली चा जाती है और यहां हमारे मन को आनन्द से भर देता है इसलिए मुझे यहां मौसम पसंद है चलिए रेखते हैं अगला परसन क्या है उसे भी नोड़ डाउन कर लिजए तो पेटा आगे आपको क्या दिया गया पर देखी यहां पर दिया गया है की अंग्रेजी कलेंडर के हिसाब से किस कौन से रितू कब और कब तक होती है इसके बारे में अपने परिवार से चर्चा करें तो चलिए मैं जो है इसके बारे में आपको बता देता हूँ और फिर आप अपने परिवार से चर्चा कर लिजेगा साथी साथ कॉपी में भी लिख लिजेगा तो बच्चो आप लोग लिख लेजे ठीक है सीत रिट्टू जनवरी से फरवरी वसंत रिट्टू अपरेल से मई ग्रीशम रिटू आपकी मई से जून ठीक है इसके बार लिखेए वर्सा रिटू आपका जुलाई से अगस्त ये लिखा है बैटा सराद रिट्टू सितंबर स एक्टूबर और हेमंत रित्व कब से कब तक होती है नौवंबर से दिसंबर चलिए देखते हैं अगला प्रस्न क्या है तो प्यारे बच्चो आगया आपकी कार पत्रिका होती है हिमसमात आपको वीडियो कैसे लगी केमेंट करकर बताना वीडियो लाइक करना चैनल ज्यादा से ज्यादा कॉंटस में पास्पेट करना धन्यवाद बच्चो